दोस्तों इस वीडियो में जानेंगे जिला एवं सत्र नियालाय में अंतर और लोवर कोट क्या होता है देखि कभी भी आप अगर डिस्टिक कोट में अपने डिस्टिक कोट में गए होंगे तो वहाँ पर जो आपका district court का gate होता है वहाँ पर लिखा होगा जिला एवं सत्र न्यालाय और उस district का नाम तो इस वीडियो में जाने के सबसे आसान वासा में और बिना किसी confuse के के difference between district court and session court यानि कि जिला एवं सत्र न्यालाय में अंतर और lower court क्या होता है तो दोस्तो वीडियो सुरू करते हैं आते हैं अपने topic पर इसे समझने के लिए सबसे पहले आपको समझना होगा कि दो तरह के मामले होते हैं पहले civil जिने विहारिक मामले या जिने उर्दू में दीवानी मामले भी कहते हैं दूसरा होता है criminal case यानि कि दंडिक मामले जिने उर्दू में फौजदारी मामले भी कहते हैं अब आप समझ गए देखिए दो तरह के मामले होते हैं और यही मामले यही case decide करते हैं जिला और सत्र न्यालाय को अब बात करेंगे जिला एवं सत्र न्यालाय में किस प्रकार से अंतर होता है दोस्तो इसे पहले आप से request है कि अगर आपने चनल सस्क्राइब नहीं किया तो चनल को सस्क्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और वीडियो की description में कई महित्पूड वीडियो की और मेरे Instagram की link दी गई अगर आप कोई भी कुस्तन पूछना चाहते तो मुझे Instagram पर पूछ सकते हैं दोस्तो आते अपने topic पर देखिए अगर कोई civil मामला है तो वह जाएगा जिला न्यालाय में वहीं अगर कोई criminal मामला है तो वह जाएगा सैसन कोट यानि की सत्र न्यालाय में अब आपको अंतर जानना है कि देखिए किस प्रकार से अंतर होता है देखिए जिला नयालाय में जिना नयालाय इस्तर में सिविल मामलों की सुनवाई जो करते हैं उन्हें कहते हैं जज और जो क्रिमिनल मामलों की सुनवाई करते हैं उन्हें कहते हैं सत्र न्याय अदिस ध्य जिला जजज और यदि माल लीजी आपका कोई क्रिमिनल मामला है तो आपका मैटर जाएगा सैसन कोट में और वहाँ जो उसकी सुनवाई करेंगे वो बोले जाएगे सत्र न्यायादीज यहाँ पे आपको कोई भी कन्फीज होने की ज़रूरत नहीं है अगर जिनाल न्यालाय में कोई जज अगर सत्र यानि की क्रिमिनल मामला की अगर सुनवाई करता है तो उस समय बोला जाएगा सत्र न्यायादीज civil मामलों की सुनवाई करता है तो वो बोले जाएगा जिला जज देखे आपको यहाँ पर बिल्लकुल कन्फीज होने की जुरूर नहीं है ऐसा नहीं है कि सत्र नियादीज कहीं अलग से आते हों या माली जिये जो जिला जज होते हों वो अलग से आते हों ऐसा नहीं है अब दोस्तों बात करेंगे लोवर कोट की लोवर कोट की और civil जज की और judicial magistrate याने की नियाएक magistrate की देखे डिस्टिक कोट से निचली अदालत होती है लोवर कोट जैसा कि मैंने बताया डिस्टिक कोट में अगर कोई civil मामला या क्रिमिलल मामले की सुनवाई करता है तो वह जज होता है ठीक और अब अगर बात करें लोवर कोट की तो देखे लोवर कोट में सिर्फ दो लोग सुनवाई करते हैं पहला civil जज दूसरा नियाएक magistrate देखे अगर आपका मामला कोई civil मामला लोवर कोट में चल दा है तो उसकी जो सुनवाई करेगा उसे आप कहेंगे civil judge और यदि आपका कोई क्रिमिनल संबंदी पहुचदारी का मामला है और वो लोवर कोट में चल दा है तो वहाँ पर उसकी सुनवाई करेंगे नियाएक magistrate और देखिए आपको यहाँ भी confused होने की जुरूर नहीं है क्योंकि देखिए जो civil judge होता है वो नियाएक magistrate भी हो सकता है और नियाएक magistrate जो होता है वो civil judge भी हो सकता है according to कि वो कि वो किस परकार के case किस परकार के मामलों की सुनवाई कर रहा है अगर मैं आपको और भी सरल सब्दों में समझाऊं तो देखिए जो भी जिला नहाला है या एवं सत्र नहाला है यानि की जिला लेविल का चाहे जिला नहाला है या जिला सत्र नहाला है हो वहाँ पर दोनों ही judge होते हैं फरक सिर्फ बतना हो जाता है कि वो जज और जो क्रिमलल संबंदी मामलों की सुनवाई करते तो वहाँ पे सत्र नियादिस भी उसे कह सकते दोनों यानि की दोना होते जज ही अगर हम बात करें लोवर कोट की तो लोवर कोट में जज और मजिस्टेट का फर्क सुरू हो जाता है क्योंकि जो सिविल मामलों की लोवर कोट में सुनवाई करेंगे उन्हें कहा जाएगा सिविल जज और जो क्रिमलल संबंदी मामलों की सुनवाई करेंगे उन्हें कहा जाएगा नियाएक मजिस्टेट जुडिसियल मजिस्टेट इसी परकार से जब फिर ये लोग हाई कोट मे उन्हें कहा जाता है नियाय मूर्ती तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और वीडियो की डिस्क्रिस्टन में जाके मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करें और मेरे नई चैनल को सस्क्राइब करें और कोई भी कमेंट हो तो आप इंस्टाग्राम पर मुझे कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं